पुल्वामा हमले के बाद अब राजोरी में भी आतंकियों ने की नापाक हरकत एलोसी पर किया गया ब्लास सेना के एक मेजर हुए शहीद पुल्वामा अतंकि हमले में शहीद जवानों को उनके पैत्रिक गाओं में नमाखों से दी गई अंतियुम विदाई देश भर में शहीदों को किया गया नमन राइस्थान के पौकरन में वायूशेना का युद्धा भ्यास सुरू एयर चीफ बिरेंदर सिंग धनोवा ने कहा कि हम हर तरह की कारवाई के लिए तैयार पुल्वामा आतंग की हमले पर महरास में बोले पीम मोदी कहा जवानों का बलीदान नहीं जाएगा व्यर्थ शुरक्षा बलो को दी गई खुली कारवाई की छूट आर इसलिए शुरक्षा बलो को खुली छूट दे दी गई है आतंग के खिलाव लड़ाई में सरकार के साथ पूरा उपक सोल पार्टी मिटिंग में तीन सूत्रे प्रस्ता हुआ पास केंद्रे मंती नरेंदर शिंग तोमर ने शहीदों के परीजनों की हरसंबव मदद का दिलाया भरोसा आतंगवाद के खिलाब जीरो टोलरेंस की नीती रही गिजारी भारत सरकार इन सहीदों के परीवारों की हर संबव मदद करेगी इसके अतरिक्ट हमने संबंदित राजी शरकारों को भी यथा संबव मदद देने के लिए का है पुल्वामा के सही जवानों को सर्ध धंजली देने कॉलकाता की सड़कों पर उत्रे हजारों लोग केंडल मार्च में सीम अमता बनर जीवी हुई सामिल मुझफरपूर सेल्टर होम मामले में सीम निटिस कुमार के खिलाफ होगी सीबी आई जांच पोस्को कोट ने पटना के सीबी आई एसपी को दिया जांच के आदेश विधरप की टीम ने से इस भारत के खिलाफ पहली पारी में बढ़त के आधार पर दूसरी बार जीता है रानी कप विधरप के कप्तान फजलत शहीदों के परिवारों को दान करेंगे प्राइज मनी दरेश कार्तिक को वंडे टीम से बाहर किये जाने पर भड़के फैन सोसल मीडिया पर कोहली के साथ चैन करताओ की भी की गई खिचाई बढ़िया खेल दिखाने के बावजूद भी कार्तिक को किया गया वंडे टीम से बाहर कबिल शर्मा के शो से बाहर हुए नवजो सिंग सिद्धू सिद्धू के पलुआमा एटेक पर दे गए बयान का हो राथ हविरोद एचेस्ट न्यूज जहां खबरों का सिलसिला रुप्ता नहीं लेटेस्ट न्यूज और अप्डेट्स के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें